टेक्सचर देख रहे हैं इस मिठाई का, एकदम रेडीमेड लग रहा है ना, लेकिन ये बना है बिना गैस चलाए मिनटों में। घर में कोई party है या फेस्टिवल है तो हम ढेर सारी मिठाइयाँ बनाते ही हैं या मंगवाते हैं, तो आप दो तीन मिठाइयाँ ये रख लीजिए, फटाफट बन भी जाएगा और बहुत टेस्टी बनेगा। खासकर घर में बच्चे हैं तो आप ये मिठाई अक्सर बनाकर रखेंगी, आपको इतना टेस्टी लगेगा ये। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो पसंद आए और आगे भी इस तरह की आसान रेसिपीज के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। मिठाई बनाने के लिए मैंने एक बोल bhuna chna लिया है। ये मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा। हल्के हाथ से ऐसे रगड़ के इसके छिलके हटा दें, थाली में इसे फटक दें, छिलके आगे चले जाएंगे। इसमें कोई झंझट नहीं है, बहुत आसानी से हो जाएगा और बेसन भूनने के झंझटों से आप बच जाएंगी। अब एक बोल में ले लें आधा बोल घी, उसी बोल से मैंने चना लिया था और उसी बोल से आधा बोल रूम टेम्परेचर पर घी लिया है और आधा बोल शुगर पाउडर मिक्सी में आधा बोल चीनी को पीस लें। अब घी और चीनी के इस मिक्सचर को स्पून से सिर्फ एक साइड इस तरह से, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं ना, एक मिनट के लिए फेंटना है, जिसका इसका जो टेक्सचर है वो विप्ड क्रीम की तरह हो जाए। जैसे आप केक में सजाने के लिए विप्ड क्रीम तैयार करते हैं, बस वैसे ही ये करना है। अब ये तो विप्ड हो गया है, इसमें आप अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लें। यहाँ मैं वन टेबलस्पून nariyal का बुरादा ऐड कर रही हूँ, आप वो भी ज़्यादा कर सकते हैं। इसे मिक्स कर लें। साथ में डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए वनीला एसेंस नहीं है तो आप इलायची पाउडर ऐड कर दें। चने को मिक्सी जार में पीस कर इसका फाइन पाउडर रेडी कर लिया है। देखिए एकदम फाइन पाउडर है। इसे एक बार छन्नी से छान लें, जिससे थोड़े बहुत जो छिलके रह गए होंगे ना वो भी अलग हो जाएंगे, वो मिठाई में अच्छे नहीं लगते हैं। मेजरमेंट के लिए एक बोल ज़रूर सेट कर लीजिएगा। जिस बोल से आप bhuna chna लेंगे ना, उसी बोल से आधा बोल शुद्ध घी ले लीजिएगा और आधा बोल शुगर पाउडर। मीठा ज़्यादा पसंद है तो शुगर बढ़ा भी सकते हैं। सारी चीज़ों को कर लेंगे अच्छे से मिक्स और इस तरह मुट्ठी में प्रेस करके देखिए, अगर लड्डू बन रहा है तो एकदम परफेक्ट मिक्सचर है। यहाँ मैं आपको एक टिप दे दूं, अगर आपको लंबे समय तक ये मिठाई रखनी है तो आप पानी या गुलाब जल से इसका डो रेडी करें। मैं यहाँ टू टेबलस्पून मिल्क ऐड कर रही हूँ और अब इसका मैं एक स्मूथ डो रेडी करूँगी। एक बार में ज़्यादा नहीं डालेंगे, स्पून से ही लेंगे। डो रेडी है तो इसमें एक बॉल के बराबर डो लेके हल्के हाथ से इसका रोल बनाएंगे। bhuna chna खुद में ही बहुत फ़ायदेमंद होता है और आप चाहें तो इसमें kaju, बादाम, पिस्ता जो ड्राई फ्रूट्स पसंद हो वो डालें। सिल्वर पेपर था मेरे पास तो मैंने उसे गार्निश किया है, ज़रूरी नहीं है। एक छोटा सा रोल और रेडी कर रही हूँ। इसको फ्रिज में आधे घंटे रख दें सेट करने के लिए, उसके बाद ही कट करेंगे। अच्छा, आप इस तरह से पेड़ा भी बना सकते हैं। लड्डू, पेड़ा, बर्फ़ी जिस शेप में चाहिए उस शेप में आप इसको बना लें। आधे घंटे बाद मैं इसको निकाल रही हूँ। चलिए इसे कट भी कर लेते हैं। ये मिठाई टेस्टी के साथ हेल्दी भी है। आप इसे बच्चों के शॉर्ट टिफिन में भी दे सकते हैं और घर में बच्चों के लिए आप हमेशा बना के इसे रख सकते हैं। हो गया ना फटाफट रेडी। अब चलते हैं दूसरी मिठाई की तरफ। यहाँ मैंने ले लिया है आठ दस kaju, आधा बोल शुगर, एक बोल नारियल का बुरादा, आप यहाँ नारियल कद्दूकस करके ले लें। सारी चीज़ों का फाइन पाउडर बनाया है, साथ में मिल्क पाउडर डाल दिया है आधा बोल, इलायची पाउडर। इलायची पाउडर तो डाला है मैंने फ्लेवर के लिए, लेकिन मार्केट वाला टेस्ट आने के लिए वन स्पून केवड़ा जल डाल दिया। अब स्पून से ही मिल्क डालकर इसका एक स्मूथ डो रेडी करूँगी। स्पून से ही इसलिए डालना है जिससे ज़्यादा एक बार में ना गिर जाए। हाथ से इसका एक स्मूथ डो रेडी करें। टिफ़िन में इसे सेट करें इस तरह से स्पैचुला से प्रेस करते हुए। चांदी वर्क या पिस्ता जिससे चाहे आप गार्निश कर लें, आधा घंटा इसे सेट होने के लिए रख दें और इस तरह से साइड साइड से करके निकाल लें। टिफ़िन बॉक्स में मैंने घी ग्रीस कर दिया था, या तो ग्रीस कर लें या बटर पेपर लगा लें और अब इसे कट कर लें। तो लीजिए, एक और हेल्दी मिठाई रेडी हो गई काजू और नारियल से। जब घर में ही बिना गैस जलाए मिनटों में हम बना सकते हैं तो मार्केट से इतनी महँगी महँगी मिठाइयाँ क्यों लाना, घर में साफ सफाई से बना लेंगे। तो चलते हैं अब तीसरी हेल्दी मिठाई की तरफ, जो बच्चों का भी फेवरेट होगा, और बनाएंगे इसे भुनी मूंगफली और भुने चने से। मूंगफली को ड्राई रोस्ट कर लेना है। एक बोल मूंगफली और उसका डबल bhuna chna. मूंगफली के छिलके को हटाकर मिक्सी में इसको दरदरा सा पीस लें। इस तरह से इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर दें। छिलके बहुत आसानी से हट जाएंगे, जैसे चने के छिलके हटाए थे ना। अब यहाँ ले लिया है एक बोल चना, इसका फाइन पाउडर बनाएंगे। देखिए एकदम फाइन पाउडर बना है ना। इसे भी बोल में एक बाउल खजूर ले लिया है मैंने। बहुत आसानी से इसके बीज निकल जाते हैं। आप बीज निकाल दें और इसे मिक्सी में चला लें एक बार। इसे भी बोल में ट्रांसफ़र करेंगे। और मीठे के लिए मैं यहाँ डाल रही हूँ शहद। खजूर भी मीठा होता है तो टू स्पून शहद लिया है। शहद ना हो तो आप चीनी डालें। और वन फोर्थ स्पून के लगभग घी लिया है। सारी चीज़ों को हाथ से इस तरह से मिक्स कर लें। डो अगर ड्राई लगे तो थोड़ा सा घी आप बढ़ा लीजिएगा। घी से ग्रीस करके इस पर बर्फ़ी सेट होने के लिए रख दिया है। आधा घंटा इसे फ्रिज में रख दे जिससे अच्छे से सेट हो जाए। आधे घंटे बाद निकाल कर इसे कट कर रही हूँ। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने इसे बच्चों का फेवरेट क्यों कहा है। आप इस मिठाई को ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, घर में बना कर रख दे, एक महीने तक ख़राब नहीं होगा, हेल्दी भी है। लेकिन बच्चों को खिलाना है ना, कोई भी चीज़ आपको बच्चों को खिलाना अगर हेल्दी है तो वो भागते हैं हेल्दी के नाम पर। यहाँ मैंने चॉकलेट सिरप माइक्रोवेव में थर्टी सेकेंड गर्म कर लिया। ना हो तो आप गर्म पानी में बोल रख दें, चॉकलेट आपका मेल्ट हो जाएगा। और चाहे तो पूरी मिठाई को डिप कर दें या इस तरह से सिर्फ स्पून से लगा दें। बस बच्चे ये मिठाई एक दिन में ही ख़त्म करेंगे। खजूर, मूंगफली, चना तीनों ही फ़ायदेमंद है। तोड़कर मैं इसका टेक्सचर भी दिखा दे रही हूँ। तीनों ही मिठाइयाँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। कल भी मैं ऐसी ही एक रेसिपी लाऊंगी बिना गैस जलाए मिठाई की। तो जल्दी से चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लें। Thank you.